देखने वाले सभी दर्शकों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं menka_deswal। बहुत दुखदाई घटना मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। आज दो तीन दिन पहले एक घटना बहुत ज़्यादा वायरल होती है फरीदाबाद से, कोर्ट से। आप तस्वीरों में देख रहे हैं एक चार बच्चों का बाप और उन्नीस साल की लड़की से शादी करने जा रहा है। बिट्टू बजरंगी, आप जानते ही हो, हिंदू संगठन से जुड़े हुए हैं, वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं और बहुत हंगामा होता है। और हंगामा किस बात को लेकर, लेकर होता है? लड़की का जो भाई है वो बिट्टू बजरंगी के साथ है और बोल रहा है कि जो ये लड़का है शहनवाज, चार बच्चों का जो पिता है शहनवाज, वो उसकी बहन को बहला फुसलाकर ज़बरदस्ती अपने चंगुल में जो है फंसाए हुए है। जबकि जब मीडिया कर्मी वहाँ पहुँचते हैं कोर्ट में और पूछते हैं कि आप इनसे क्यों शादी करना चाहती हैं, तो वो लड़की कहती है कि ये शादी मैं अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ और चार बच्चों से भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो कितने दुख की बात है, अपने भाई के सामने कोई लड़की ऐसे बोलती है और जब ऐसे बोलती है तो उन एक बार भी उसका जो है आंखें या जो सर है शर्म से नहीं झुका और बोलती है कि आपको क्या ऐतराज़ है, मैं कर रही हूँ तो कर रही हूँ। जब इस पर मीडिया कर्मी उनसे पूछते हैं क्या आप इसको जानते हैं, ये क्या करता है, तो वो बोलती है मैं आपको क्यों बताऊँ, आपको क्या लेना देना, आप क्यों पूछ रहे हैं और मैं नहीं बताऊँगी। सबसे बड़ी बात यह है कि वो लड़का, अ, अपने आप को बचाने के लिए बोलता है कि मैं तो इससे शादी नहीं, मैं इसको अब भी समझा रहा हूँ, नहीं करना चाहता, ये मान नहीं रही है। तो मीडिया कर्मी उनसे पूछते हैं कि फिर आप कोर्ट में क्या लेने आए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि उसने अब भी अपनी पहली पत्नी से जो है तलाक नहीं लिया था, यानी कि वो अपनी, अ, सौतन को भी बख्श मतलब साथ रखने के लिए या उसको झेलने के लिए तैयार थी और बोल रही थी कि मुझे सब कुछ पता है, मुझे पता है चार बच्चे हैं, मुझे पता है इनकी पहली पत्नी है। क्या कहना चाहेंगे, कहाँ हमारे बच्चों की जो है सोच चली गई है, आखिर समाज किस ओर जा रहा है, आखिर बच्चे किस ओर जा रहे हैं। सिर्फ उन्नीस या बीस साल की लड़की अपने से कई साल बड़े एक आदमी से शादी करना चाहती है, वो भी चार चार बच्चों के पिता, जिसमें उस लड़की को कोई एतराज़ नहीं है। जबकि दूसरी तरफ उसका भाई रो रहा है, वो कह रहा है कि हमारी इज्जत को इसने दांव पर लगा दिया है, बिल्कुल इज्जत को ख़त्म करने पे तुली हुई है और मैं नहीं चाहता कि ये इससे शादी करे, क्योंकि इस लड़की का ब्रेन वॉश जो है इस लड़के ने किया हुआ है। फिलहाल जो लड़की है वो बिट्टू बजरंगी लड़के को पुलिस को हैंडओवर कर देता है, क्योंकि मामला गैर कानूनी था, लड़के ने पहले तलाक नहीं लिया हुआ था, तो इस कारण शायद जो कोर्ट है इस शादी को वहीं रोक देता है। आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना कि बच्चे कहाँ जा रहे हैं, आखिर बच्चों की सोच कहाँ गई। ये लड़कियाँ पढ़ने जाती हैं या कुछ भी करने के लिए अगर घर वाले परमिशन दे देते हैं तो क्या एक बार भी अपने घर वालों से पूछना ज़रूरी नहीं समझती अपने ज़िंदगी के जो अहम फैसले हैं उनको लेने से पहले, क्योंकि कल को तकलीफ़ इन्हीं को होने वाली है। हम हर रोज़ देखते हैं कि बच्चियां बड़ा कदम उठा लेती हैं, उसके बाद अंजाम जो होता है वो हम आप सब जानते हैं। आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। जय हिंद, जय हरियाणा।